आज कहानी है कि राधा जी की मृत्यू कैसे हुई और कैसे भगवान स्री किर्ष्ण ने अपनी बांसुडी तोरी तो आज कहानी इसी वीडियो में आप लोगों को हम सुनाएंगे कि राधा जी की मृत्यू कैसे हुई और कैसे भगवान स्री किर्ष्ण ने अपनी बांसुडी तूरी तो भगवान स्री किर्ष्ण का जनम मतुरा में हुआ था और गोकुल में नंद बाबा के यहां पले बड़े और राधा जी का जनम बरसाना में हुआ था और बरसाने में पली बड़ी तो नंद बाबा जो थे और राधा जी के पिता के बहुत अच्छे मित्र थे तो जब भगवान स्री किर्ष्ण आठ वर्ष के पूरे हुए तो उनके जनम दिन पर नंद बाबा ने गाधा जी को और राधा जी के पिता जी को बुलाया अपने उस्सो में जन दिन में तो वहाँ पर राधा जी की और किर्ष्न की मुलाकात हुई वहीं से उनका आठ साल की ही उम्र से प्रेम सुरू हुआ तो प्रेम होने के बाद जब भगवान स्थी किर्ष्न बाशुरी बजाते तो राधा जी बरसाना से गोकुल को चली आती उसके बाद जब स्री कृष्ण 14 वर्ष के हुए तो उनके मामा कंस जो था उन्होंने उनको युद्ध की अन्मती भेजी और कहा हमसे युद्ध हाकर करिये क्योंकि वो जानता था कि स्री कृष्ण के ही हाथो मेरी मृत्यू है तो जब स्री कृष्ण गोकुल छोड़ कर जा रहे थे मतुरा को तो राधा जी आई और राधा जी जानती थी कि अब ये कभी वापस नहीं आएंगे गोकुल में तो उन्होंने जाने की आज्या नहीं दी लेकिन फिर भी श्री कृष्ण चले गए मतुरा जाने के बाद श्री कृष्ण और रावड कंस में बहुत ही युद्ध हुआ तो श्री कृष्ण ने कंस को मार कर श्री कृष्ण ने कंस का वध करने के बाद मतुरा का राजा श्री कृष्ण हुए और राधा जी की और श्री कृष्ण की प्रेम कहानी चलने लगी उसके बाद जब रुकमनी ने अपना पत्र भेजा फ्रेम पत्र स्री किर्षन को कि मैं तुमसे विवाह करना चाहती हूँ तो स्री किर्षन ने रुकमनी से विवाह किया और विवाह करने के बाद एक द्वारी का नगरी वसाई वहीं पर वो रहने लगे और राधा जी का विवाह एक ग्वाले के साथ हुआ जो मतुरा में ही कंसके यहां रहता था तो राधा जी जब अपना विवाहिक जीवन बिताने के बाद वहीं पर रहने लगी तब स्री कृष्ण को याद करती और स्री कृष्ण सोते हुए भी राधा जी को स्री राधे करते रहते तो जो महरानी रुकमणी थी उन्होंने कहा कि प्रभू आप रात्री में भी राधे नाम जबते हैं तो आपका प्रेम कैसा था तो स्री कृष्ण ने कहा तुम राधा जी से मिलकर आओ और उनके लिए कुछ लेते जाना तो जब रुकमणी राधा जी से मिलने गई तो वहाँ पर राधा जी के लिए रुकमणी ने गरम दूद लेकर गई थी तो गरम दूद जब लेकर गई तो रुकमणी ने राधा जी के दासी से कहा मैं द्वारिका से आई हूँ और स्री कृष्ण ने मुझे भेजा है तो राधा जी दोड़ी चली आई और राधा जी को रुकमनी ने वो गरम दूद दिया और राधा जी ने ऐसे ही तुरंत उसको गरम दूद को पी लिया तो पीने के बाद थोड़ी देर उनकी बातचीत होने लगी और राधाजी को देखकर रुकमणी कहने लगी आप बहुत ही सुंदर हो इसलिए भगवान स्री कृष्ण आपको रात्री में भी याद करते रहते हैं रुकमणी ने राधाजी से मुलाकात करने के बाद जब वापस आई द्वारिका तो जब स्री कृष्ण के पैर दबा रही थी तो स्री कृष्ण के पैरों में छाले पड़े हुए थे तो रुकमणी ने कहा कि प्रभू आपके पैरों में छाले पड़े हुए हैं आप मेंगे पैर कहा गए थे तो स्री किर्शन ने कहा तुमने गरम दूद राधा जी को पिलाया तो उनके जवान में चाले पड़े और उनके हिर्दय में चाले पड़े तो मेरे पैर उनके हिर्दय में वास करते हैं इसलिए मेरे पैरों में भी चाले पड़ गए तब रुगमणी ने कहा आपका प्रेम ही बहुत ही गहरा है राधा जी जब अपना वैवाहिक जीवन बिताने के बाद जब द्वारिका आई तो स्री किर्ष्ण के यहां नोकर बनके रहने लगी और दिन भर उनकी सेवा करती और रात्री में उनकी पूजा करती तो वहीं जब द्वारिका में उनका अन्तिम तो राधा जी जब द्वारिका में उनका अंतिम छण आया और वो जान गयी कि मेरा अब आखरी दिन है तो भगवान स्री किर्ष्ण को याद किया और कहने लगी मैं तुम्हें उसी रूप में देखना चाहती हूँ जिस रूप में तुम बरसाना और विरिंदावन में रहते थे तो श्री कृष्ण उसी रूप में आ गए और बांसुडी बजाने लगे बांसुडी की दुन सुनते सुनते राधाजी के प्राण निकल गए और वो मृत्यू हो गई उनकी तो उसी दिन श्री कृष्ण ने अपनी बांसुडी तोड़ दी और उसी दिन से कभी बांसुडी की बजाया नहीं और ऐसे हुई राधा जी की मृत्यू और ऐसे स्री किर्ष्म ने अपनी बांसुडी तोड़ी नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे एक और न्यू ब्लोग में अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करें चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही कहानी हम आप तक लाते रहेंगे तो यह थी कहानी श्री राधा जी की और भगवान श्री किर्ष्म ने अपनी बांसुडी कैसे तूड़ी और राधा जी की मृत्यू कैसे हुई तो इस कहानी को इसी पर करते हैं और मिलते हैं किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए राधे राधे कमेंट में जरूर लिखें और वीडियो को लाइक भी करें